Hello so guys welcome to my YouTube channel. तो चलिए गाइस आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सीपीवीसी फिटिंग के बारे में। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने इस वीडियो के सामने में डेढ़ इंची का सीपीवीसी यूनियन लेके आया हुआ है और आपको इस डेढ़ इंची के सीपीवीसी यूनियन में एक इंची के UPVC Pipe को लगा के दिखाने वाले। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है ताकि हम इस तरह की नई नई अपडेट्स आप तक पहुँचा सकें। एंड मैं आपको बता दें कि जब भी आप अपनी साइट पर वर्क करने जाते हैं और उस टाइम जैसे कि इस तरह की प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है कि पहले से ही डेढ़ इंची का सीपीवीसी यूनियन लगा हुआ है और उसकी जगह पर आपको एक इंची के इस यूपीवीसी यूनियन को लगाना है, सॉरी UPVC Pipe को लगाना है। तो सिंपली आपको क्या करना होगा कि किसी भी हार्डवेयर शॉप पे चले जाना है और उस हार्डवेयर शॉप से जो आइटम्स आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले उन आइटम्स को उस हार्डवेयर शॉप से लेके आ जाना है। सो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने जो आइटम्स लेके आया हुआ है, आपको यूपीवीसी फिटिंग बनाने के लिए एक बाई एक का C UPVC M T A brass को लेना होगा। देख सकते हैं ये बाहर थ्रेड वाला यूपीवीसी फिटिंग का एक बाई एक का एम टी ए ब्रास हमने लिया हुआ है यूपीवीसी फिटिंग में, जो कि साथ में आपको एक बाई डेढ़ का इस सीपीवीसी रेड्यूसर को ले लेना है। एक इंची CPVC Pipe और डेढ़ इंची CPVC Pipe को भी ले लेना है। साथ में आपको एफ टी ए ब्रास एक बाई एक का ले लेना है सीपीवीसी फिटिंग में। सो गाइस देख सकते हैं जैसे कि ये टेफ्लॉन टेप और सॉल्वेंट्स को हमने लिया हुआ है, ये आपकी साइट पर एनी टाइम अवेलेबल रहते ही है, या नहीं है तो आप किसी भी हार्डवेयर शॉप से इसे अवेलेबल करा सकते हैं। सो गाइस जैसे कि हम बता दें आपको, इस एक इंची के UPVC Pipe को अगर हमें डेढ़ इंची के यूनियन में लगाना हो तो सिंपली इस तरह से इसे नहीं लगाया जा सकता है। सो गाइस सबसे पहले हमें डेढ़ इंच के इस पाइप के जॉइंट्स को लेना होगा और इस डेढ़ इंच के पाइप के जॉइंट्स को डेढ़ इंची के यूनियन में इस तरह से सॉल्वेंट्स को इसके अंदर में लगा देना है लगाने से पहले, और जिस भी कंपनी का आप सॉल्वेंट्स यूज़ करते हैं। सॉल्वेंट्स लगाने के बाद इस एक इंची डेढ़ इंची के पाइप के जॉइंट्स को इसमें इस तरह से लगा देना है। सो गाइस देख सकते हैं जो हमने डेढ़ बाई एक का सीपीवीसी रेड्यूसर लिया हुआ था, इसे इसमें इस तरह से लगा देना है। सो गाइस देख सकते हैं जैसे कि ये डेढ़ इंची के यूनियन में एक इंची के सीपीवीसी फिटिंग बन के तैयार हो चुकी है, जो कि हमने ये एक इंची का पाइप का जॉइंट्स लिया हुआ था सीपीवीसी का, इसमें इस तरह से इसे लगा देना है। सो गाइस जो एक बाई एक का C P V C F T A brass है उसमें सॉल्वेंट्स को लगाते हुए, जो कि हमने इसके ऊपर में अभी सॉल्वेंट्स का यूज़ नहीं किया हुआ है, ओनली फॉर एक्सपेरिमेंट करके दिखाया हुआ है। सो गाइस जब भी आप इस ट्रिक को यूज़ कर रहे हैं उस टाइम ज़रूर सॉल्वेंट्स का यूज़ करें। देख सकते हैं इनडायरेक्टली इसमें इसे नहीं लगाया जा सकता, इसलिए इतनी सारी प्रोसेस करनी होती है। सो गाइस देख सकते हैं जो हमने एक बाई एक का एम टी ए ब्रास लिया हुआ था यूपीवीसी फिटिंग का, आपको इस सीपीवीसी के एक बाई एक एफ टी ए ब्रास में ये आसानी से लग जाता है। जब भी आप इस एम टी ए ब्रास को एफ टी ए ब्रास में लगा रहे उस टाइम टेफ्लॉन टेप को इस एम टी ए ब्रास के ऊपर में अच्छी तरह से लगा देना है और इसे टेपलॉन टेप लगाने के बाद इस तरह से इसमें इसे फिक्स कर देना है। सो गाइस बहुत ही सिंपल है। जैसे कि देख पा रहे हैं आप, हमने इस एक इंची के UPVC Pipe को डेढ़ इंची के CPVC Union में आसानी से लगाने की ट्रिक को आपको बताया। सो गाइस बिना प्लम्बर की मदद से आप अपनी साइट पे भी या फिर अपने घर पे भी इस काम को पूरा कर सकते हैं। सो गाइस उम्मीद है आपको इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आ गई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।